बेटमा थाना परिशार में रईवार शाम नौधुरुगा उस्व के मद्य नजर शांति समीति के बेठक का आयजिन क्या गया इस दुरान कोविड-19 के नियमों का पालन करते हुए नौधुरुगा उस्व मनाने की चर्चा की गई बेठक में तेसिलदार दिपालपूर में नौधुरुगा उस्व समीति के निदेशित किया कि माधुरुगा के पर्तिमा इस्थावित करने के लिए 30-45 फिट से बड़े साइच का पंडाल निर्मित न करें पंडालों गर्बा और कन्या पूरी तरह से अप्रतिमंदित रहेगा उन्होंने कहा कि पंडाल के लिए बिजली पानी में समीतियां अस्थाई रूप से कनेक्शन पाफ्व करें बेठमा समादेता की रिपोर्ट आगामी नवरात्री एवं दसरा पर्व के आयोजन के संबंद में थाना बेठमा में आज सांती समीति एवं आयोजकों की एक मीटिंग आयोजित की गई थी और इसमें आयोजन के संबंद में लोगों को जानकारियां दी गई है जो मध्यप्रदेशासन गृव भाग का जो नविंतम जो निर्देशाय है वो सब को उससे आवगात कराया गया है और इसमें जो मुर्तियों की जो साइच जो कुर्व में अधिक्चम 6 फिट बताई गई थी उसका जो प्रतीबंद है वो समाप्त कर दिया गया है उसकी साइच कितनी भी हो सकती है गर्भा और चुन्डरी आत्रप की अनुमती नहीं रहेगी किसी प्रकार के चल समारोह नहीं निकलेंगे कोई सांस्कृतिक कारेक्रम नहीं किये जाएंगे और यहां पर जो अभी संति समिती की बेठक में यह भी तहे हुआ है कि जो घुड़ दोड़ और निसाने बाजी की जो प्रतियोगिता होती ही वह भी नहीं है तरी भंडारे अगेरा जो होते हैं आईजन नहीं होगा किसी भी प्रकार की सोशल गेद्रिंग जिससे कोरोना संक्रमण का मतलब खत्रा बढ़े ऐसा कोई भी आईजन नहीं किया जाएगा और एक बात इस परस्त यह है कि कोई भी कि आईजन के लिए पूर्व में आपको अनुभी भागी अधिकारी से अनुभती लें पड़ेगी दसरा उत्साय आईजन समीटी को फलेक्टर महतास है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूले